YouTube Premiers से दर्शकों को ये मौका मिलता है कि वे रियल टाइम में आपके नए वीडियो को आपके साथ देख सकें और experience कर सकें. इस दोरान वे आप से इंटराक्ट भी कर सकते हैं. इस वीडियो में हम जानेंगे कि Premiers क्या होते हैं, उन्हें बनाने का तरीका क्या है, उन्हें कस्टमाइज कैसी किया जाए, और दर्शकों में excitement बढ़ाने और उनसे connect करने के कुछ बहतरीन तरीके क्या हैं. आइए, शिरू करते हैं. सबसे पहले जानती हैं कि Premiere क्या होता है. किसी वीडियो को Premiere के तौर पर सेट करती ही, उसके लिए वाच पेज बन जाता है. इस पेज को कोई भी access कर सकता है, और लाइव चैट की सुवधा होती है. प्रीमियर के दौरान अपने फैन से इंटराक्ट करने का एक बहतरीन तरीका है. वाच पेज का URL शेर करके दर्शकों का ध्यान खीचा जा सकता है. और लाइव होने से पहले ही, वीडियो में उनकी दिलचस्पी भी बढ़ाई जा सकती है. प्रीमियर के गए वीडियो, दू आपके पास ये option होता है कि आप उसे तुरंथ प्रीमियर होने के लिए सेट कर दें, या फिर बाद की किसी तारीख के लिए शेडियोल कर दें. सबसे पहले, यूट्यूब स्टूडियो में अपना वीडियो अपलोड करें. इंस्टन्ट प्रीमियर या वीडियो को प्रीमियर करें के तौर पर सेट करें, पर निशान लगाएं, और फिर पबलिश करें, पर क्लिक करें. आपके वीडियो की प्रोसेसिंग खत्म होते ही प्रीमियर शुरू हो जाएगा. वीडियो का प्रीमियर शेडियूल करनी के लिए, विजिबिलिटी या किसको दिखे, टैब में Screw करें, को चुने, फिर वह तारीख और समाई सेट करें, जब विडियो को प्रीमियर करना है. इसके बाद Set As Instant Premier या प्रीमियर के तौर पर सेट करें, पर निशान लगायें. प्रीमियर सेडूल होने के बाद उसके वाच पेज को कोई भी ऐकसेस कर पाएगा. आप अपने प्रीमियर को कस्टमाइज भी कर सकते हैं, आप ये सेट आप प्रीमियर का उप्योग करके कर सकते हैं, यहां आप काउंट डाउन थीम चुन सकते हैं, लाइबरी डारेक्ट सेट आप कर सकते हैं, और ट्रेलर जोड सकते हैं, काउंट डाउन थीम चुनने के लिए Countdown कितनी देर का होगा, याद रखें कि आपने विडियो अपलोड करने के दौरान जो समय चुना होगा, Countdown उसी समय से शुरू होगा, यानि कि अगर आपने Countdown टाइमर के लिए 12 बजे का समय चुना होगा, तो वो 12 बजे ही शुरू होगा, लाइव रीडारेक्ट से आपको यह सुविधा मिलती है कि प्रीमियर खत्म होने पर आप अपनी ओडियन्स को किसी दूसरे प्रीमियर पर या लाइव स्ट्रीम पर भेड सकें, आपके पास यहाँ आप्शन भी होता है कि ओडियन्स को अपने किसी विडियो पर रीडारेक्ट करें या किसी और क्रियेटर के विडियो पर, हाला कि दूसरे Creator के विडियो पर तभी Redirect किया जा सकता है जब उन्होंने Live Redirect की सेटिंग में ऐसा करने की अनुमती दी हो Redirect सेट करने के लिए Premiere अपलोड करती समाए Visibility या किसको दिखे टाब में Setup Premiere या Premiere Setup करें पर क्लिक करें Redirect के नीचे दिये गए Add पर क्लिक करें फिर चुने कि आपको अपनी Audience को कहां भेजना है इतना ही नहीं अगर आपके पास कम से कम 1000 सब्सक्राइबर हैं तो आप अपने Premiere से पहले चलने के लिए एक ट्रेलर अपलोड कर सकती हैं ताकि आपके दर्शकों को आने वाले समाई की एक जलक मिले इसके लिए ट्रेलर या ट्रेलर जोड़ें में जाकर Add या जोड़ें पर क्लिक करें और वो विडियो चुने जिसे आपको ट्रेलर बनाना है उनका फॉर्माट ऐसा होना चाहिए कि वे यूट्यूब पर चलाए जा सकें ट्रेलर पंध्रा सेकंड से तीन मिनट तक के हो सकती है ये जरूर पक्का कर लें कि ट्रेलर का कॉंटेंट किसी और का न हो और नहीं वह हमारी कम्यूनिटी दिशा निर्देशों का उलंगन करता हो अपने प्रीमियर को कस्टमाइज करने की बाद और फिर शेड्यूल या शेड्यूल करें पर क्लिक करें यह नोट करना महत पूर्ण है कि आप किसी प्राइवेट वीडियो के लिए प्रीमियर नहीं इस्तिमाल कर सकती है कस्टमाइज की हुई सेटिंग में कभी भी बदलाव किया जा सकता है इसके लिए YouTube Studio में Login करें, Content में जाएं, आने वाले विडियो पर क्लिक करें और फिर Edit Premiere या Premiere में बदलाव करें पर क्लिक करें Premiere शुरू होने पर दर्शक आपकी साथ विडियो देखते हैं और चाट करके आपसे रियल टाइम में बातचीत भी कर सकते हैं दर्शक विडियो को rewind कर सकते हैं लेकिन जो live दिखाया जा रहा है उसे forward नहीं कर सकते Premiere खत्म होने के बाद वह विडियो आपके चानल पर दूसरे विडियो की तरह ही देखता है और उससे countdown भी हट जाता है Premiere पर मिले view count और comment दिखते रहते हैं जो दर्शक Premiere के दौरान हुई चाट को live चाट की तरह ही देखना चाहते हैं उनके लिए चाट को फिर से चलाने की सुवधा होती है अगर आप YouTube Partner Program में शामिल है तो Premiere से भी कमाई की जा सकती है इसके लिए आपके पास कई options हैं जैसे की Premiere वाले विडियो पर विज्यापन दिखाने की सुवधा चालू करना दर्शकों से सुपर चाट और सुपर स्टिकर्स का इस्तिमाल करने के लिए कहना इसके अलावा चानल मेंबर्शिप के फाइदों का इस्तिमाल करके भी कमाई की जा सकती है जैसे की पैसे चुका कर बनी सदस्यों के लिए चाट की सुवधा चालू करके और कस्टम इमोजी, लॉयल्टी, बैज वगहरा की सुवधा दे कर इन सुवधाओं के बारे में ज्यादा जानने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए लिंक पर जाएं आए अब आपको कुछ ऐसी बेस्ट प्राक्टिस के बारे में बताते हैं जिनसे आपके प्रीमियर को काम्याब बनानी में मदद मिलेगी सबसे पहले हमारा सुझाव है कि आप अपने प्रीमियर को कम से कम 24 घंटे पहले शेडियूल करें इससे दुनिया भर की ओडियन्स को इतना समय मिल चाता है कि वे सब्सक्रिप्शन फीड होम पेज या खोज के नतीजों में आपके प्रीमियर का थंबनेल देख लें अपना कस्टम थंबनेल ध्यान से चुनें क्योंकि यह इमेज आपके प्रीमियर क पर दिखेगी विडियो में दर्शकों की दिल्चस्पी बढ़ानी के लिए विडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ टेक्स्ट जोड़ें प्रमोशन भी बेहत सरूरी है प्रीमियर से पहले सोशल मीडिया पर वॉच पेज का लिंक प्रमोट करना न भूलें दर्शकों को व सूचना प्रीमियर शुरू हो जाने पर भीजी जाती है प्रीमियर के दौरान लाइव चाट का जवाब देकर दर्शकों से जुड़े रहें ताकि उन्हें पता रहे कि प्रीमियर देखते समय आप भी उनके साथ हैं आखिर में प्रीमियर खत्म होने की बाद वॉच पेज पर कुछ समय के लिए अपने दर्शकों से लाइव चाट भी की जा सकती है प्रीमियर खत्म होने की बाद का समय दर्शकों की सवालों का जवाब देने और उनका फीडबैक जानने का बहतरीन मौका होता है इसके अलावा आपके पास दर्शकों को किसी और वीडियो पर या क स्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए लिंक पर जाएं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद